हमारे यूटूब चनल को सब्सक्वाइब करने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन इस प्रगाम का आगास करना चाहती हूँ और आज के इस महफिल के जो मौज़स भेमानान हैं सदर हैं और जिसके हाथ से इस किताब की रस्मे रूनमाई अंजाम दी जा रही है उन्हें मैं बड़े नास से बहुत महबतों से स्टेट पर तश्रीफ लाने की दावत देना चाहती हूँ सबसे पहले हमारे आज की महफिल की सदारत फर्माने वाले मौतरमलमकाम जनाब अली बिलगिरामी साहब सेवे अदबन दर्खास करती हूँ कि वो शेह नशीन पर तश्रीफ लाएं और कुर्सी सदारत संभाले मुझे यकीन है कि सदर आले वखार जब कुर्सी सदारत संभालेंगे तो पहफिल यकीन अन्तालियों की गून से आपका इस्तवाल करेगी एक और मौजज मेमान हमारे दर्मियान तश्रीफ फर्मा है जिने मैं बड़े अदब से दावत दे रही हूँ स्टेज पर तश्रीफ लाने की आज के एक और बौजज मेमान मैं एक बीच में एक लफ़ छोड़ दी थी माज़रत के साथ जनाब हसन रह्मतुल्ला साहब यहां खवातीन की तादाद ज्यादा है मुझे खुशी हो रही है मैं अब जिन हस्तियों को स्टेज की रौनख बनाने वाली हूँ मुझे यकीन है कि मैं उन्हें जब स्टेज पर बदू करूंगी तो इस तरफ से ज्यादा तालिया बजेंगी क्योंकि यह हमारे लिए बड़े फखर की बात है कि हमारी हदरबाद की ऐसी खवातीन हमारे दर्मियान तश्रीफ हरमा है जो स्टेज पर आती हैं तो नसिफ स्टेज बलके प्रोगाम की रौनख बढ़ जाती है मैं बड़े अदब औहितराम से बहुत मुहबतों से सबसे पहले हदरबाद की शान हदरबाद की नुमाइंदा शफ़ियत मुहतरमा लक्ष्मी देवी राध साहबा से मुलतमिस हूं के स्टेज पर जश्रीफ है एक और अदबी शफियत जिम की अगर मैं ये कहूं के तारीखी हैसियत हो गई है तो वो गलत नहीं होगा क्योंकि आप सब जानते हैं कि मैं जिसे स्टेज पर मदू करने जा रही हूं उन्होंने अपने आप में एक तारीख तो रिकम की ही है उन्होंने हदरबाद की खवातीन को भी एक इतवार और विकार बखशा है उनकी तहरी ने इतनी शुक्से पढ़ी जाती है कि अखबार पढ़ने के लिए खवातीन को उनके को आलम का इंतजार रहता है मुझे याद सब है जरा जरा यह ऐसा उन्वान है जिसे मैं समझती हूँ कि नसिफ खवातीन बलके तक्रीबन सियासत पढ़ने वाले या फिर अगर सियासत नहीं भी पढ़ते हूँ तो एक दिन खास तो मुझे पढ़ने वाले मुझे याद सब है जरा-जरा की तखलीखकार मजामीन की तखलीखकार अगर उसके किताबी शगल दी जाए तो एक तारीखी दस्तावेज हो सकती है तो हमें बड़े बहुत फखर है कि हमारी महफिले खवातीन से आप वावस्ता हैं और हमारे लिए बड़े इहतराम की बात है कि आज हमारे दर्मियान तश्रीफ फर्मा है ये मैं छोड़ी सी बात इनके तालुख से ये कहना चाहती हूँ कि इससे पहले कि उन्हें स्टेश पर मदू करूं मैं जरूर ये कहना चाहती हूँ कि मैं जिस शक्सियत की बात कर रही हूँ वो एक ऐसी शक्सियत है जो अपने क्या मैं जरूर ये बीड़ करें तो सारे हेदरबद की तारीख हमारे सामने कहुल कर रख देती हैं तो हमारे लिए वो एक ख़्जाना हैं हमारे लिए वो एक तौफ़ा हैं जो आज हमारे से टेश की जिनत बनने जा रही हैं मुझे यकीन है कि आप समझ गए होंगे मैं बह कि अप्राइब 2 सिर्फ जफ यंग, सिर्फ जजे लॉशिए, प्राइब 2 जब सबुनी टुदी कि अवस्टिर नोग्ट कि अवस्ट जब शुरे टी लॉशिए. मैंने कभी कुछ अशार लिखे थे आज मैफिल में बुए हिना चाएगी आज मैफिल में बुए हिना चाएगी फूल महकेंगे काली घटा चाएगी और चांदारो जरा देर छुप जाओ तुम अब चलक आचलों की जरा चाएगी तो आज की जो मैफिल है वो खवातीन के लिए ही है खवातीन के लिए जो किताब आई है वो खवातीन के लिए जिसने लिखी वो भी खातून है और यहां खवातीन की तादाद भी ज्यादाद मौजूद है बहराल मैं एक खुबसुरत फरिजा है मैं तारुफ कराना चाहती हूँ सबसे पहले समीना बेगम साहबा का यहां पर मैं तारुफ पेश करूंगी जो नहायद जरूरी है क्योंकि समीना बेगम की अर्खरेजी का नतीजा धोलक के गीताब के सामने है तो इनके बारे में अगर बात न की जाए तो सक्त नाइंसाफी होगी तो मुझे ये फखर हासिल है के समीना बेगम साहबा आज हमारे दर्मιάν एक किताब की मसनफा की हैसे रिसर्च वर्क करके हमारे सामने उन्हें जो किताब पेश किये हमारे दर्मियान है आए दिन किताबों की रसमे इज्रा हमारे शहर में अदब की लहलाहाती खेदी बेशुमार फूल बनती जा रही कलिया हमारी अदबी दुनिया को अपने रंगो बू और खुझबू से मौत्तर कर रही है खवातीन खलमकारों की लगता है के खेदी उगाई है बहुत खुशाइन बात है जबान अदब की खिदमत हमारे शहर का माहूल दूसरे स्टेट्स के मुखाबले में बहुत खुशगवार है अर्दू अकैडमी का जुजवी मालित ताउन ताउन भी होता है जो लिखने में बढ़ावा देता है हिमत अवजाई करता है अफ्साने, इंशाये, मजामीन, शायरी के मजवववें आए दिन मन्जर आम पर आते हैं आते ही रहते हैं लेकिन आज एक मुख्तलिफ नौइट की किताब मन्जर आम पर आएगी आप देख रहे हैं कि दोलक के गीत इसका मजबुआ है जो आज बंजरियाम पर आने वाला है जिसकी खिलमकार मुहतरमा डॉक्टर समीना बेगम है समीना बेगम का मुतवस्थ घराने से तालुख गर्मेंट गर्ल्स हाइज स्कूल मजबुआ से एससी पास किया नामपली जूनियर कॉलेज से इंटर साथ साथ डिप्लोमा इन कंप्यूटर अप्लिकेशन उर्दो इंगलिश टाइप राइटिंग फैशन डिजाइनिंग, फैब्रिक, फैब्रिक पेंटिंग, हैंड इम्राइडरी और निटिंग में भी महारत हासिल की ये इनके इप्तिदाई दौर की बात है जब इन्होंने अपनी जिन्दगी की शुरुआत की थी नौ साल की कच्ची उमर से शेर कहना शुरू किया, पहली नजम मेरी तमना नौ साल की उमर में लिखी, बीए में फर्स्ट इयर में शादी के बंधन में बान दिया गया वो क्या करे, पढ़ाई जारी रखने की, इलतिजा करती रही, पांच दिन के बच्चे के साथ सेकंड इयर का इम्तिहान दिया बहरेहाल कौन सा जजबा रहा होगा कि उन्होंने भी ये पास कर लिया मौलाना अजाद नैशनल उर्दो युनिवरसिटी की पहली तालिबा होने का भी उन्हें इजाज हासिल है आप देखे, मानो की ये पहली तालिबा रह चुकी है, इसके लिए हम तालियों से इंदास्ट अखबाल करते हैं शादी के बाद मौला अली में घर गच्ची बॉली में युनिवरसिटी रोजाना का आना जाना बेहद नामुम्किन दो मासूम बच्चियां, उनकी देखभाल, तालीम औ तर्बियत की जिमेदारी, पढ़ाई तर्क करना पड़ा बहरहाल उसे पढ़ाई तर्क करना पड़ा, घर के करीब किसी स्कूल में पढ़ाती, टूशन्स और महले के औरतों को क्राफ्ट सिखाती, लिखने का शौक था कि चैन से बैटने ही नहीं देता सियासत और मुंसिफ में कहानिया और नजमें छपने लगी, एक दिन महफिल खवातीन से वाबस्ता हुई, जहां उनकी शायरी के मजमुएं, पहली छोटी सी किताब ये लेकर आई थी महफिल खवातीन में, उसकी हम रसमे इजरा बड़े चाव से अंजाम दी गई थी, और ह केले सिन्फे नाजुक के कंदों पर लाद कर कोई फरार हो गया था, समीना ने बड़ी दिलेरी, खोश्मंदी और सबर का मजाहरा किया, दफ्तर सियासत के जिरहतमाँ गरीब इफराद के लिए विकला की मुफ्त काउंसलिंग से भी रुजू किया, इदारा शूमन राइट इस मलकाजगिरी की मदद से मसलसल पांच साल कोशिश करती रही, बहराल आखिर आज वो आज़ाद है, मुझे इननों बताया, एक छोटी सी बात मैं कहना चाहूंगी कि ये छोटी सी थी, महफिल खवातीन रेडिल्स में होता था बंजरा हिल्स में, रोडा मेस्तरी के आफि पीचर डाल के रख दिया गया था वो कमरे में, वो कभी हमारे हॉल में नहीं आए, क्योंकि उन्हें डरता के शायद उन्हें मना किया जाएगा, वो उस कमरे में बैठकर हामुशी से हमारे महफिल-खवातीन के प्रोग्राम से कई महीनों तक देखा करती थी, सुना करती थी आप तालियां बजाएए कि एक लड़की इसकी उर्दू जबान की इसे लिखने, सुनने, पढ़ने की जो महबत है, उसे कहां कहां तक लेके घूमते रही वो अपने आपको, अपने कांधों पर उस महबत को घूमती रही और नहीं लखवातीन के प्रोग्राम चुप-चु इसके बाद मानु से ME किया, MFIL किया, MFIL में नवायां काम्याबी हासिल की और हिम्मत और जुस्तजयू से, जुस्तजयुलाइख सताइश, और तखलीत के अर्न-वाई-ल लर्न यह जो स्टाटजी है, उसके तहद उसी यूनिवस्ट्री में काम करती रही और अर्दू जाल तक City Center Hudge House और मानू में Office Assistant की आरजी जाब करती रही अब UGC HRDS मानू में Contract basis पर उन्हें मुंस्तखिल किया और वो वहा रही अपनी जिमेदारी निभा रही है और एक खुन जिगर से लिखी हुई मुखतर से हालत जिन्दगी की तस्विर मैंने पेश की और अब माशालला, अलहमदुल्ला, अलला का शुकर है कि इस खाबिल हैं वो मानों में बरसर रोजगार है और मैं चाहूंगी कि समीना के लिए जोरदार तालियां जरूर हों कि ऐसी शफियत, ऐसी जुस्त जो कम नजर आती है, कम देखने को मिलती है जिसको सब कुछ महसर आता है, उसके बावजूद भी कुछ नहीं कर सकता, लेकिन ये लड़की आज सब के सामने है, एक नमूना है, एक मिसाल है तो मैं चाहूंगी कि समीना वेगम आज अपने मेहमानों के खुदमत में हदिया गुल पेश करें मैं समीना वेगम से खाहिश करती हूँ, कि वो अली बिल गुरामी साहब के खुदमत में हदिया गुल पेश करें और शाल पोशी करें समीना से खाहिश की जाती है कि दूसरे मेहमान एजाजी हसन रहमत अल्ला साहब के खुदमत में हदिया गुल और शाल पेश करें मुहतरमा लक्ष्मी देवी राज स्टेज पर तश्री फर्मा है उनकी खिदमत में बुके और शाल पेश करेंगी समीना बेगम डॉक्टर अबदेश राने की खिदमत में हदिया गुल बुके की शकिल में और शाल पोशी डॉक्टर समीना करेंगे फूल उन्हें भी पेश किये जाएंगे जो आज महफिल पर च्छा जाने वाले हैं और आप तमाम को यकीनन लुट्फ आएगा उस लुट्फ को दोबारा करने के लिए हम चाहते हैं कि पहले फूलों से उन्हें नावाजा जाए तो आज की जो ढुलक के गीत पेश करने वाली खवातीन हमारे दर्मयान तर्शीफ हर्मा हैं मैं हाफेजा भी से खाहिश करती हूँ कि वह यहाँ हैं और फूल ले जाएं समीना बेगम के हाथ से सारा भी आबदा भी तीनों भी तर्शीफ लाईए और फूल ले जाएए आप बागी के नाम मुझे नहीं दिये गए और हम नहीं जानते आप सब आईए एक के बाद एक आईए और अपने समीना बेगम से फूल गुल्दस्ता हासिल किजे तीन नाम हैं मेरे पास बाखी के नहीं हैं वो खुद भी नहीं जानते है आज जो ढूलक के गीत है तो किताबह में बंद है आप ट्रैक्टिकल देखेंगे आप लुफ तंदोस हैंगे इं इनके फोन नमबर के नाम से बना के मैं इनको गिफ्ट करूं ताके ये काम आए उनके अरे वाँ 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 बहुत बड़ी बात है हाजरी ने महफिल साहब महफिल के बगए स्टेच कितना अधूरा लगता है जिनके लिए हमने महफिल सजाई है वो मेजबानों में शामिल है हम चाहते हैं कि वो स्टेच पर तश्रीफ लाएं और स्टेच को रॉनक बखशे मैं डॉक्टर समीना बेगम को दर्खास्त करती हूं उनसे कि वो तश्रीफ लाएं और स्टेच पर रॉनक अफरोज हो और तालियों की गुंज में इनका इस्तखबाल हो हमारी महफिला खवातीन की एक मेंबर मुहतरमा रफिया नौशिन साहिबा यहां तारुफी कलमात पेश करेंगे मैं उनसे खायश करते हूं कि वो तश्रीफ लाएं और तारुफी कलमात पेश करें शेर नशीन पर तश्रीफ फर्मा आज के इस प्रोग्राम के सदर और सारे महमनाने खुसी मौजिस खवातीन और हाजरात और ढोलके गीत पेश करने वाले दोनों टीमे आप सब को अस्सलाम अलेकम आज हिदराबाद की इस रंगारंग महफिल जिसमें दक्कनी अदब की एक एहम सिन्फ लोग गीत पर मबनी डॉक्टर समीना बेगम की तस्नीफ हिदराबादी ढोलक के गीत का रसम इजरा है जराए बलाख और अकाबरिन अदब की कहकशा हैं और फिर हिदराबादी तहजीब की एक बहुत ही पुरलुट्फ खदीम तहजीब की रंगीनिया यानिके ढोलक के गीत की पेशकशी भी है जिस से सामईईन और सामयात यखिनन महसूस होंगे मैं सबसे पहले दिली खेर मगदम करती हूँ इस जलसे के सदारत का फरिजा अंजाम देने वाले EID के साबेखा सदर आली जनाब अली बिलग्रामी साहब का जिनके दस्त मुबारक से आज हिदराबादी ढोलक के गीतों का रसम इजरा अंजाम पाएगा और आज के इस प्रोग्राम मैं समीमे खल्ब से इस्तखबाल करती हूँ आज के इस प्रोग्राम के महमाने खुसी आली जनाब हसन रहमतल्ला साहब का जो चेर्मेन है रेडियो चार मिनार FM 107.8 हिदराबाद का मैं चाहती हूँ के जोरदार तालियों से इनका इस्तखबाल ह क्यूंके जिनका रेडियो आज हिदराबाद की पहचान बन चुका है और काफी अच्छे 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 अच्छा मैं माजरत खाऊ हूँ रसमे इजराबी जो है जनाब हसन रहमतल्ला साहब ही अंजाम देंगे तो काफी अच्छे अच्छे प्रोग्राम रेडियो चार मिनार से होते हैं मैंने भी काफी सारे प्रोग्राम वहां पे दिये भी हैं और सुना भी है और मैं इस्तेकबाल करती हूँ दिल की अथा गहराईयों से हम सब की चहिती और तारीख के वाकियात का खजाना रखने वाली हिदरबाद के रोजनामा मुंसिफ की मारूफ, नामा निगार, महतरमा, ओदेश, रानी, बावा साहिबा का, जिनके बारे में पहले ही तस्नीम जोहर साहिबा ने इतना कुछ कह चुका है, लेकिन एक बात उन् के दिल करता है कि बस वह बोलती जाएं और हम तारीख को अपने अंदर समोते जाएं तो दोरदार तारीया मैड़म के लिए, मैं पुर्टपाक इस्तकबाल करती हूँ, हैदरबाद की नुमाइंदा हस्ती, और नामवर समाधी जहतकार, महतरमा लक्षमी देवी राज जिनकी शिरकत इस प्रोग्राम को यखिनन चार चान लगाएगी, और मैं इस्तकबाल करती हूँ, आज के प्रोग्राम की बाग दोर समालने वाली इंतहाई एहम शख्सियत, महतरमा तस्नीम जोहर साहिबा का, जिनकी नजामत में इस जलसे के कामियाबी से एहम किनार करने मे बहुत बड़ा रोल अदा करेगा, मैं इस वक्त हाल में मौझूद, तमाम अहम शख्सियत, और मौजजिस खवातिन और हजरात, और ढोलक के गीत सुनाने वाली टीमे, और सारे दोस्त अहबाब का, फर्दन फर्दन दिल की अमीख गहराईयों से इस्तकबाल करती हूँ, औ आप इस प्रोग्राम से बहुत लुत्फंदोज होंगे, और एक बहत्रीन यादों का सर्माया अपने साथ लेते जाएंगे, एक शेर आप तमाम के लिए पेश करों, आप आए तो बहारों ने लुटाई खुश्बो, फूल तो फूल थे, कांटों से भी आई खुश्बो, तो आईए पूरी दिल्चस्पी और तवज्जो के साथ हमारे साथ बने रहिए इस रंगारंग प्रोग्राम में। आपने तारुफी कलमात पेश किये हैं और एक चांस बन जाता है रफिया, बहुत खुबसूरत, बहुत अच्छी बात आपने, बहुत अच्छी अंदाज में आपने बात की, बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत थे काशानों में बांध ऐ बादे सबा, पाउं में घुंगरू तू भी। बांध ऐ बादे सबा, पाउं में घुंगरू तू भी। साज दिल छेड़ दिया, गुलने गुलिस्तानों में। तो आज वाकी साज दिल छेड़ेंगी ये खवातीन, और यहां जो गुलिस्तान अपने अतराफ मौजूद है, उनके एक एक पत्ते और फूल का दिल भी यकिनन धड़क उठेगा, और आप उसके साथ तालियों की गुंज में इस्तखबाल करेंगे। आईए हम उस मंजिल पर आ गए हैं जिसका हम सब को इंतजार था और खुद डॉक्टर समीना की मेहनत यखिनन आज रंग लाएगी और समीना बेगम चाहेंगी कि जल्दी से जल्दी उनकी काविश मंजर आम पर आ जाए। मैंने अभी आप से कहा के हमारे दर्मियान रेडियो चाहर मिनार के चेर्मिन तश्रीफ फर्मा ए है जनाब हसन्रह्मतुल्ला साहब आप तरमियान आज तश्रीफ फर्मा हैं और किताब की रसमे इजरा होने जा रही है। तो मैं थोड़ा सा उनके बारे में बता दू हमारे महमान महमाने खुसी के बारे में कि आपका तालुख हिदरबाद से ही है अप्तिदाई तालीम हिदरबाद से हासिल की देहली यूनियोसिटी से ग्राजवेशन किया तालीम से फरागत के बाद अपने वालिद के बिजनस से म और बिजनस की बागडोर समाली उसके बाद हम ये जरूर कहना चाहेंगे कि आप बे बनाह सलाहियतों के मालिक हैं और वो सलाहियते ही हैं जो आज आप हमारे दर्मियान आज तश्रीफ फर्मा हैं मैं बहुत ही अदब औहतराम से आज के एहम फरीजे की जानिब आपको ले चलती हूँ और हम चाहेंगे के सबसे पहले किताब ही क्यों नमंजर आम पर आ जाए मैं तालियों की गूंज में मैं चाहूंगी कि आप इस किताब की रसमे इजरा अजाम दें क्या है मैं सबसे पहले डॉक्टर समीना बेगम को इस किताब की रसमे इजरा पर तहे दिल से मुबारक बात देती हूं और मैं चाहती हूं कि आप सब एक बार बहुत जोरजार तालियों में इस किताब का इस्तक्वाल जरूर करें मौजज़ आजरीन एक खुशगवार फरीजा एक तो गुलपोशी दुसरे किताब की रसमे इजरा अब हम जाना चाहेंगे कि हमारे महमानान का क्या नजरिया है समीना बेगम की किताब के तालों से, समीना बेगम की काविशों के तालों से समीना बेगम की मेहनतों के तालों से तो मैं सबसे पहले हमारे दर्मियान तश्रीफ फर्मा, मौजज़, हिदरबाद की शान हम जिसे कहते हैं, हिदरबाद की तहजीब की नुमाइंदा, और हिदरबाद में अगर कोई महफिल होती है, अदबी महफिल होती है, या कल्चरल महफिल होती है, तो आपके बगएर महफ करती हूं कि अपने ख्याल, जर्रीन ख्यालात का इसार करें। शुक्रिया। डाइस पे तश्रीफ फर्मा मेहमाना ने खुसूसी और हाजरी ने महफिल। आदावर्द। आज मुझे इस बात की बड़ी मसरत है कि बिलाखिर हमारी अगली पीडी जैसे समीना बेगम वगारा जैसे लोग बाशवर लोग हैं जो हमारी तहजीब और विरासत को खायम रखने में राजा रखते हैं। मेरी बड़ी खुशी की बात ये है कि उन्होंने डोलक के गीत किताब चपवाई है। मेरे आप से इलतजा है कि एक किताब खरी दिये और अपने बच्चों को पढ़ाईए समझाएए कि ये गीत क्या मतलब रखते हैं। और दूसरी बात जो मैं हमेशा हर वक्त महफिल खवातीन में भी कहती हूं हर जगा कहती हूं। हर बच्चे को अपनी मादरी जबान आना बेहत जरूरी है। और हम सब की मादरी जबान उर्दू है तो हम बच्चों को अपने पहली उर्दू सिखाएए अंग्रेजी ने। अंग्रेजी बच्चे शूल में सीख लेते हैं। और पिर आपके बच्चे में और कुटे में कोई फरख ने रहा हैं। कम ये टॉमी, कम ये बेटा। लिल्लाह रह्म कीजे अपने आने वाले नसल को आगा कीजे कि हमारी तहजीब क्या है, हमारा कल्ट्र क्या है, से वावसा रख ये बच्चों को, ये ज्यादा जरूरी है। एक जमाने में मुझे अची तरह से यादे हमारे घरों में हमेशा शादियों में मिरासियों को बिलाते थे, बहसरीन ढोलक के गीत गाये जाते थे, ये जो पीछे बचे बचे इनका तालुख तो है अभी, मगर बाद मिरासियां ऐसी आने लगे हैं, जो फिल्मी गाने गाने लगे हैं, जिससे मुझे सख नफरत है, सच चिड़ाती है, अलावा हिदरबाद के मेरे क्याल में यूपी में भी मुझे इस वक्त नाम याद नहीं आ रहा, खास अदा है, जहां पे लोग इतने खुपस्कुरा धोलक के गीत, घर बैठे धोलक बजाते वे गाते थे, दुल तो हमको चाहिए के हमारी वेरासत को हम खाइम रखें, बच्चों को अर्दू पढ़ाएं, अपनी तहजीब सिखाएं, अपना तमद्दून सिखाएं, और हैदरबाद हमेशा से मशूर रहा है अपनी गंगा जमनी तहजीब पर, और हमको इस पे नाज है, और इसको हमको ब अर्दू की लिए ही पैदा हुई है, अर्दू का तहाफुज ही जमेदारी है, और मैं एक बात बताओं आपको बास लोग शायद नहीं जानते होंगे, ये बहुत बड़ी बात है, मैं बहुत फखर से कहती हूँ, हमर महफिल में जहां ये होती है, आपको मैं बताना चाहती हूँ कि मुहतरमा लक्ष्मी देवी राज अर्दू की इतनी दिलदादा हैं, एन्हें एक तरह से उन्होंने जिमेदारी ली है, अर्दू के तहफुज, इर्तका और बखा की, वो तो हर महफिल में कहती है कि अर्दू सीखना चाहिए, अर्दू को आगे बढ़ना लेकिन उ और क्या चाहिए इस से बढ़के, तो बहराल मुझे यकीन है कि जो अर्दू मीडियम से उनको भी मैस, अर्दू के अली एक, दो, तीन समझ में कम ही आता होगा, लेकिन लक्ष्मी बाजी ने उसका उसका भी तहफुज, उसका जिमा लिया है, बहुत बड़ी बात है, बहरा जिबिया और दीगर तखारीब की रौनख बढ़ाने वाले गीत और धोलक की थाप के साथ, जिसमें कच्ची हिना की, भीनी भीनी खुजबू, मोतिया, मोगरे के गजरों की महक, मिसी की धड़ी की ललक, कंकर के जोड़े की चमक, कैखाओं की फुलचडियां, सम्धन से छे और अटखेलियां, खासे की खुजबू, चुबे की महक, दुलहन का घुंगट के पीचे से शर्माना, सहलियों का गाना, पता नहीं क्या क्या नहीं होता जो इन्होंने समेट लिया हर जगा, गली गली, महला महला, गाउं गाउं, शहर शहर, घूम घूम कर, ये खजाना एक रेजी की होगी, तो ये मचववा मनजर आम पर आया होगा, इसे महफूज रखना आने वाली नसलों की जिम्मेदारी होगी, क्योंके ये हमारी तहजीब की तारीख है, घर घर पसंद किये जाने वाला खुजगवार तुखवा है, और अभी बाजी ने कहा, कि वेस्टरन कल आगे हमारे ढूलक के गीत बहुत बहुत चा जाएंगे, तो मैं फिर एक बार मुबारक बात देती हूँ, हमारे दर्मियान, अब हम आगे बढ़ते हैं, अब दिल थाम कर बैठिये, कि आपके सामने आसारे कदीमा की तारीख की रखवाली, मुहतरमा अवदेश, डॉक्टर मुन सिफ अखबार अधूरा रहता है, आपके कॉलम के बगार, मुझे याद सब है, जरा जरा, हमारी मेफिल थे वाबस्ता है, और अर्दू में आपने पेजडी किया है, सालर जंग म्यूजियम में बहुत अच्छे हुदे पर फाइज रही, और जब बोलते हैं, आप जब बोलना शुरू करती हैं, तो सब दिल थाम कर सुनने लगते हैं, कि इन्होंने ऐसी ऐसी बाते कहीं, जो हमने कभी न सोची थी, ना कभी सुनी थी, तो ये खजाना बाप के सामने पेश होगा, डॉक्टर अवदेश रानी बावा साहिबा, मौजिस, शेहनशीन, हजरात, और मेरे कुछ बज़र्ग साथी, और कुछ कम सिंसाथी, आज की ये महिफिल मैं नहीं चाहती कि आपके दर्मयान बहुत देर तक बोलती रहूं, क्योंकि जो गीत सुनेंगे, वो खुद अपनी एक तारीख होते हैं, मैं पहले समीना को मुबारक बात दोंगी, कि उन्हें वो काम किया है, जो आज हमारे पास बहुत जुरूरी है, बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, कहना बहुत आसान है, लेकिन जो बेटी पढ़ाता है, जो बेटी बचाता है, वो ही जानता है, कि किस तरह से ये काम अंज लाहे कहते हैं नहीं तो इसका मतलब यह होता है कि अगर नसल आपको आगे बढ़ानी है और वो नसल बहुत अच्छी हो उसमें औरत का पढ़ाना बहुत बहुत जुरूरी है पता नहीं हम लगोंने 15-20 सदी में इसलाम में भी यह बात दाखल कर दी है कि साब आउर्तों को ने हुआ हुआ नहीं अगर इस्लामी तारीफ को देखेंगे तो हमको बीबी खतीजा से लेके नीचे आने वाले तक कई हजरात मिलेंगे और बीबी जैनब ने तो इसलाम बचाने में वो काम किया जो हजरत हुसाइन और हुजार इमाम हुजाय ने किया था यानि कर्बला के मैदान के बाद जो काम किया है उन्होंने तो औरत कमजोर नहीं होती है इसकी मिसाल हमारे सामने समीना है और चुके मेरा तालुख ना सिर्फ म्यूजियम से रहा है बलके मैं कई जगाओं पर जिस रोज मेरे बास से मेरी लड़ाई हो जाती छोड़के दूसरे रोज दूसरी नौकरी कर लेती थी तो इसमें मैं तालीमी शोबे से भी वावस्ता रही हूँ और ये S.C.R.T. N.C.R.T. जो बहुत बड़े इदारे हैं जो स्कूल एजूकेशन के लिए है इसमें एक बात हम बहुत शिद्ध से महसूस करते थे कि हमारी आजादी के सतर साल बाद भी हमारी जो तालीमी खाविलत में जो हमारा वो आता है सर्वे होता है उसमें हमारे पास सिर्फ बेस्पेंगाल और केरला को छोड़ कर कहीं भी तीस फिसद से हम आगे नहीं बढ़े है यूपी और बहार का तो खाल और भी बुरा है तो जब कोई लड़की आगे बढ़के पढ़ती है और खास तोर पर वो लोग जो माशी एतिबार से बहुत पसमानदा हो जाते है तो उनको सिर्फ अपनी रोटी और रोजी का ही रहता है तो उसके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है कि जो हमारे बुजर्ग लगाते हैं नारा के बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ उनको ये मालूम होना चाहिए कि जब हम एक बच्चे की पढ़ाई की खीमत जो है एक लाग साथ हजार रोपिय सर्फ प्राइमरी स्कूल में खर्च करते हैं साल आना तो कहां बेटी बचाएंगे और कहां बेटा बचाएंगे अगर आप वो माशी इलाखे जहां पर बहुत कमजोर हैं अगर आप जाके एक बार देखेंगे तो पता लगेगा कि बच्चे जो है प्यास बेश के आते हैं पढ़ने के लिए बच्चे पकोड़ियों की दुकान लगा कर पढ़ने के लिए आते हैं तो वो बच्चे जो आगे बढ़ते हैं तो सबसे ज़्यादा खुशी है और वो सबसे ज़्यादा हमारे लिए जरूरी भी है तो मैं एक बार फिर समीना को मुबारक बात देती हूं कि वो ना सिर्फ अपनी बच्चों को पढ़ाएं, बलके आगे और बच्चों को पढ़ाने का भी अब एक बेड़ा उठा लें और ये जो धोलक के गीत हैं, जो इन्होंने जमा किये हैं, एक सो साथ गीत हैं, जो मुक्तलिफ तगारीब पर हमारी इहां गाए जाते हैं और बोले जाते हैं, और हर जगे होता है, इसमें कोई मजभ या वो नहीं होता है, यह कोई दरजे नहीं होते हैं, और ये गीत औरते ही लिखी हुई हूँगी कभी ना कभी, औरते ही ने तुक बंदी की होगी, और वो तुक बंदी इतनी खुबसूरत होगी, कि लोगों ने उ शाहर का शेर ना हो जाएं गुदिश्टा जंग में घरी जले मगर इस बार अजब नहीं कि ये परचाईयां भी जल जाएं अगर हमने इन गीतों कोई इन बातों के हफाज़त नहीं की तो शायद हम अपनी जबान से अपने कल्चर से अपनी सखाफत से अपने इनसानियत से मह लोग जो डखनी जबान पर लिसानियत का काम करते हैं उनके लिए बहुत बड़ा ये दस्तावेश थाबित होंगी और मेरा ये यह मज़ादा देर नहीं बोलूंगी क्योंके दो मिनट से दो दो दिन तक की बात मेरे लिए तली है उतना बोलने की ताकत नहीं है आपके पास डोलक के गीद गाने वाले बैठे हैं आप उनको सुनिए और खुश हूँए शुक्रिया आप सबकूर। मौजज महमानान तश्रीफ फर्मा हैं आपकी बातों को अपने खवातीन अपने दामन में अपने पलों में बांध कर ले जाएंगे और अपने अपने घर में उर्दू पढ़ाने का जरूर कुछ शुरुआत तो होगी अगर नहीं है तो यकीना कुछ ना कुछ तहरीक तो म हम आपको तबरुक की तरह में फिलों में बिलाते हैं क्योंकि आप जो लवस पेश अलफाज आपके होते हैं वो तबरुक ही होता है हमारे लिए बहुत बड़ी बात है बहुत बढ़ी बात है बहुत बहुत शुकरिया अ बिल्कुल चकबस्त और फिराख के मात्य का तिलक हूं इगबाल के नगमात में आएद की जलक हूं दोहो में कबिरा के महबत की महक हूं क्यों मुझको कह रहे हो कि मैं मुसल्मान हूँ सारे जहां की शान मैं अर्दू जबान हूँ हिंदोस्ता की जान मैं अर्दू जबान हूँ ये नाचीज के चंद लाइने थी मैंने कहा है अर्दू पर नजम तो आपके सामने मौका आया तो मैंने पेश किया, शुक्रिया हादरीने महिफिल, कैसे कैसे लोग हमारे दर्मियान आश्टाश्टी फर्मा है और कैसे कैसे लोग उर्दु जबान की दिल से खिद्मत कर रहे हैं और कैसे कैसे लोग उर्दो जबान में नहीं नाम कमाया है यहां पर, बलके कई किताबें लुच चुके हैं, और उर्दो जबान की खिदमत करते करते, सारी दुनिया में इन्होंने अपना नाम भी कमाया है, उसमें एक नाम, मैं बहुत महबतों से, मेरी बहुत अजीज दोस् मल्यालम, इंगलिष, हिंडी, अर्दू, कुछ कुछ तिल्गू आप देखिए चार जबानों में ये शाइरी करती है अर्दू में इनके तीन मजम, दो मजम demais आचुके हैं और इंगलिष में अचुके हैं और इंगलिष में भी आचुका है तो मैं बहुती महबबतों से मेरी दोस्त मोहतरमा Elizabeth Korean Mona से खायश करती हूं कि वो यहां तश्रीफ लाए और अपने ख्यालात का इजार इंग्लिश में करें तालियों की गूंज में Mona का इस्तखवाल होना चाहिए Thank you for your kind words respected guests on the dice and my dear friends if one is asked what Hyderabad is famous for the answer would most probably be Hyderabad-i Biryani or Charminar Sherwani, okay I didn't know that a lesser known speciality of this place is Dholak-ke-geet these songs accompanied by beating of small drums used to be sung at all important occasions like childbirth, naming ceremony, birthday, engagement, marriage, etc Dholak-ke-geet are of various types humorous, religious, philosophical and festival oriented they give an insight to the culturalist life of the people the language used is colloquial and is more in a conversational mode it does not follow the meter, rhyme and refrain pattern of general Urdu poetry in her book Hyderabad Dholak-ke-geet Samina Begum has presented 160 songs for various occasions painstakingly collected by her these being folk songs they were brought down from generation to generation in oral form originally ladies of the house participated in singing and beating the drums later on professional women singers called marasins were invited the popularity of Dholak-ke-geet which used to be the main entertainment in weddings and other functions decades ago has considerably reduced now what we mostly hear at special occasions is the blare of loud music with catchy film songs Samina's work has rekindled interest in the old world charm of the Dholak-ke-geet she took up this subject for her MPhil at Manu and published her first book in Urdu Radio Charminar 107.8 relayed these songs and also put them up on YouTube the feedback was very encouraging from India and abroad Samina has dedicated her book to this channel in gratitude since there were many requests from those who could not read Urdu a need was felt to bring the Dholak-ke-geet to such readers also therefore Samina took up this work of getting the songs published in both Roman and Urdu scripts the translation of the text with introductions has been done by Mr. Mohammed Rafiuddin Siddiqui this heartbound book published by Educational Publishing House New Delhi is voluminous with more than 500 pages the cover page shows Charminar in the backdrop with a picture of a group of ladies singing Dholak-ke-geet academicians and literary personages have given their comments about the book Samina has started her book with a tribute in verse Hyderabad which is a virtual sightseeing of the city as she has mentioned all the important places her preface of about 50 pages gives a detailed version of the background and variety of Dholak-ke-geet the English version starts from left and Urdu from the right side of the book between them the songs have Roman script on the left and Urdu on the right the page numbering has been done both ways for Urdu at the top and English Roman at the bottom of the pages actually madam was telling about learning Urdu I think this is also another method of learning Urdu because the Roman is there one side and the Urdu is there on one side so then you can mix match it and learn Urdu to some extent Samina has put in a herculean effort to do the research and compile this book she was in and used to write down the songs in her notebook these became the starting point of her collection when she selected this topic for her MPhil she met and interviewed numerous people in this field she has mentioned in her chapter gratitude the names of those who have helped her apart from this she has taken it upon herself to publish the book at her own expense Samina has made this possible by the dint of her hard work and perseverance and her friendly personality that makes interaction smooth this book is a boon to lovers of literature and a guide to those who wish to learn or sing Dholak-ke-geet it will be an asset in libraries and also in personal collections so hoping that Dholak-ke-geet will also be quoted in future as an important aspect of Hyderabad like its famous biryani and chaar minar thank you thank you very much thank you very much thank you to whoever's suffering sahaja thank you to everyone जोग बनेंगे जैसे किसी ने कहा कि भाई आप अपने बच्चे को कहा कि बच्चे आप जो है कसरत से दुरूदे शरीफ पढ़ो बच्चा कान पकड़के उट बैट करते हुए कसरत के साथ दुरूदे शरीफ पढ़ने लगा तो ये बात शुका के लिए भूल जाए जिस तर कि अर्दू का डामन बड़ा वसी है और इसमें आने वाला जो भी आता है अपने मा की गोत की तरह इसमें बच जाता हुए हमारी जबान की इस क्रिप्ट कभी नहीं बच्दिनना चाए बहुत अच्छी बात कही मौतरमा अवदेश रानी बावा साहबाने देखे मैंने पहल से मिलते हैं वो शायद आने वाली नसलों से हम ये खजाने हम तसबूर भी नहीं कर सकते जो मालूमात हैं जो बातें आप कहती हैं जो मशे कर आफ देती हैं वो बहुत ही कारामद होते हैं खासवर से उर्दू जबान के हवाले से अभी मौना ने मेरे दिल में एक छोड़ी स बहुत अच्छी जबान, ऐसा होता है कभी कभी, लेकिन उसके बाद जब अवदेश रानी सहाब आउट खड़ी वी, अर्दू का जहंडा अपने समाल रखा है, अलम बर्दार है, हम सब अर्दू के रखवाले हैं, अर्दू हमारी जबान है, हम जिन्दा रखेंगे, इसको हम समीना हमारी मिसाल है, समीना जैसी है, डॉक्टर अतिया मुझी वारफी है हमारे पास, ऐसी ऐसी हस्तियां, जो नौजवान नसल उभर कर आ रही है, उर्दू के रखवाले हैं यह सब, तो हमें मायूस नहीं होना चाहिए, उर्दू हमेशा जिन्दा रहेगी, यह ढोलकी ग तो हो सकता है, उसकी टारीख भी लिख़ी जाये, उसके वारे में भी लिखा जाए, उनके तैजीब है, हम तैजीब की इफाज़त हम करना चाहते हैं जानते हैं, अर्दू जिन्दा रहेगी, और मुझे यकीन है, कि समीना की बच्चίαं भी अर्दू से वाख़िव होगी. दर्मियान तश्रीफ फर्मा है, बहुत कम लोग शायद जानते होंगे, लेकिन मैं उनका छोटा सा तारिफ करा देती हूँ कि आपका नाम जनाब अली बिलगरामी है, फॉर्मर प्रेसिडंट EID पारे लिमिंटेड, जो आज हमारे दर्मियान तश्रीफ फर्मा है, सदारत की क अरूफ नसीमा पर आपके लिए, अली बिलगरामी साहब हिदरबाद में पैदा हुए, अब्तिदाई तालीम भी हिदरबाद में ही हुई, आपके वालिद जो हाई कोट के जज्ज थे, मुंबई मुंबई मुंटखिल हो गए, अली बिलगरामी साहब ने मुंबई आपने में किया, पोस्ट ग्राजवेशन आपने किया, उसके बाद आपने क्यारियर का आगास आईल इंडस्री से रुजू करके इन्होंने किया, जो आज हिंदुस्तान पेट्रोलियम के नाम से मश्यूर है, फिर आपने ई-आई-डी पैरी का रुख किया, जो नह सिफ हिं इंडस्तान बलके सारी दुनिया में मश्यूर है, मश्यूर कंपनी हैं और वही और वही से आप रिटायर भी हुए, बहसियत प्रेसिडंट, आपने अपनी खिद्मात के बेश वहा, बीस साल इस कंपनी को दिये हैं, बादजा, बिलगरामी एन असोसियेट्स के नाम से, एक मैनेजमेंट कंसल्टिंग फर्म उन्होंने खायम किये, और आज हमारे दर्मियान बहसियत सदर तश्रीफ फर्मा हैं, मैं बड़े अदब से कुर्सिये सदारत की तरफ रुख करते वे, आपको अदबन मुजारिश करती हूं के तश्रीफ लाएं और अपने सदारती कलमात स करते नादें. खाबिल तारीफ है, इस किताब के लिखने में जो महनत और सलीखा से उनों ने काम किया है, वो आज इस फंक्शन में भी उसी तरह से फंक्शन और गनाइज किया गया है. और ये किताब इसके मुस्तहक है बिलकुल कि उनों ने जिस तरह से इनकी किताब मैंने सरसरी पड़ी है, और इसमें इतनी ज्यादा मेहनत और रिसरच उनों ने दी है, के करी है कि वो खाबल तारीफ है और ये जो हमारे दोलक के गीत का शादियों में ने बलके दूसरे मौकों पर भी गाये जाते थे, लेकिन वो रस्म और रिवाज वो खतम नहीं होते जा रहे हैं, बिलकुल खतम होते जा रहे हैं, और इनके एफर्ट से कुछ इसका किया है उसको रिवाइवल होने के कुछ इस बहुत से कोशिश की की गई है उन्होंने अपना कि जो यूट्यूब पे भी इनोंने इसको दलवाया है, उससे काफी इसमें इंट्रेस्ट पैदा हो गया है, और लोगों ने चैर्मिनर रेडियो को बाहर से भी लोगोंने कहा है कि इसको और प्रोग्जम वो करते रहें इसके, तो वहराल मैं ने समीना से एक और रिक्वेस्ट की है, मुझे किसी, हमारे एक पार्सी दोस्त ने एक दो वॉल्यूम के किताबे मुझे दी थी, जो पार्सी बोल कहलाती है, उसमें पार्सी महावेरे और गुजराती उनकी, गुजराती डायलेक्ट है उनकी, जैसे उर्दो हमारी दखनी उर्दो जैसे डायलेक्ट है, वो पार्सीों की भी गुजराती डायलेक्ट है, तो वो किताबे बड़े मज़े की, मज़दार किताबे हैं, उसमें पार्सी बॉल, जोके पार्सीों के फरेज़ेजिज और एडियम जहने फिखरे और महावेरे, उन्होंने छपा है काटून के साथ, तो चुब के समीना की खासियत है कि वो रिसरच करें, मवाद कलेक्ट करें और किताब इस खिसम की छपा है, तो मैंने इसे दर्खास की है, कि ये नेक्स्ट इनका प्राजेक्ट जो है, ये दखनी बॉल के लिक देंगे, और हमारे दखनी बॉल बड़े मज़े के होते हैं, तो मुझे उमिद है कि वो इन्शाल्ला ये मेरा सिजेशन लेकर करेंगे क्योंकि इनकी बहत खाविलियत है इस बिसमें, और इन से जब मेरी गुफतगू ही, तो फटा फट इनोंने कई बॉल महावरे फिक्रे मुझे सुना दिये लिए, तो इन्शाल्ला अगला इनका प्राजेक्ट वही रहेगा। आम बॉल चाल में खवातीन जो घरेलू खवातीन जो कोस थी हैं, वो कोसों को भी एक जगा करके खुबसूरत अंदास में किताब की शकल दी गई है, बाद आपता हो किताब मनजर आम पर आई और बहुत मगबूल भी हुई, आपका शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने बहुत मुफीद मश्वरा दिया, हमारे लिए खुशी की बात है कि हमारे दर्मियान एक अदबी शक्सियत डॉक्टर जावित कमाल तश्रीफ फर्मा है, जनाब मारूफ शायर महबूब खांजगर साहब है, और शिकागो के शायर सलीम साहब भी तश्रीफ फर्मा है, I don't know कि मैं ये डायस पे क्या कर रहा हूं, because सब लोग इतने लिखे पड़े हैं, उर्दू बोल रहे हैं, मेर को उर्दू बिलकुल काम आते हैं, मतलब मैं अभी इन से सुनके भी जरा डर लग रहा है, ये कहना था कि हमने समीना से मिलके बड़ी खुशी भी, तो हम को मालूम नहीं था कि ये ऐसे पेमाने पर हमको इतना रिस्पॉंस मिलेगा, because हमने जब शुरू किया, तो हमको मालूम नहीं था कि ये क्या कर रही हैं, हमने सुना हैं और इन से हमने काफी धुलक के गीत सुने थे, बड़े अच्छे थे, तो बड़ा मज़ा आया, लेकिन ये बोलना चाह रहा हूं, कि about 49 million hits हुए, ये, mainly, mainly इनकी वज़े से, but also because of Charminaar Radio, रेडियो चार मिनार जो है, तो उसके बारे मैं सरफ ये कहना चाह रहा हूं कि, जिस ये community radio हमने कायल उसको स्टार्ट किया है, उसका वज़े ये है कि इसमें सारे लोग थोड़ा contribute करके, सब जैसे धोलक के गीत हैं, दूसरे दूसरे, सब चीज़ें शुरू कर सके, इसमें तीन साल हो गए, भी चौता साल होने वाला है, तो इतनी तरक्षी हुई नहीं है, बिकज थोड़ा लोगों को एकठा करना थोड़ा problem होता है, और आजकल तो लोग बड़े फिल्मी चीज़ों में ज़्यादा जा रहे हैं, लेकिन इसमें भी हमारी रेडियो की कोशिश है कि अगर किसी को भी रेडियो पे कुछ भी करना है, तो प्लीज आप लोग ये सुचे कि ये आपी का रेडियो है, और अगर आपने कुछ इस पे कुछ करना है, तो दिल खोल के अपना कुछ आईए और कीजिए and you are most welcome, Samina ने जैसे किया था, we are very happy कि इन्होंने इतना किया, Hafiza और उनकी लोगोंने कितना बहुत फेमिस हो गई है, अभी तक every day, हजार दो हजार से जादा लोग आके दिखते हैं, तो, we want this to continue, और रेडियो चार मिनार को आप प्लीज सपोर्ट कीजिए, और्दू को हम सपोर्ट कर रहे हैं, तो, anything for you, thank you very much. हो गया, हो गया, खत्म, हो गया, आजरीन, देखिए, नाजिम के लिए बड़े नाजुक मूमेंट्स आजाते हैं, कभी ऐसे लमात आजाते हैं, जब कहते हैं, तुम हटो नाजी पीच्छे वालों को आने जो, ये बहुत ही, मेरे लिए खास तोर से, बहुत ही नाजुक मौका है, देखिए, जब हम किसी मेमान को मद्दू करते हैं, तो दो जुमले तो उनके बारे में हमें बोलना चाहिए, कि ये मेमान वो है, ये मेमान वो है, बहराल, मैं इंतहाई माज़रत के साथ, अभी आपने सुना के, जनाब हसन रहमतुल्ला साहब, बहुत थी, तहे दिल से मैं माज़रत खाऊ हूँ, क्यूंकि मैंने आपका तारुफ कराया भी नहीं ता, आपकी तारिफ की भी नहीं थी आपने अपना तारुफ खुद करा लिया, लेकिन मेरी जिमेदारी है कि मैं बता दूँ कि लेकि आम तर पर ये होता है कि किताबों की रसमेजरामे जितने स्टेज पर तरश्री फर्माँ लोग होते हैं सब अदब से उनका तालुग होता है हम सब जानते हैं सब जानते हैं लेकिन यहां कुछ नए चेहरे थे हमारे लिए इसलिए मुझे थोड़ा सा कन्फूजन वा उसके लिए मैं इंत्याय तहे दिल से मैं माजरत खाहू हूँ मैं इस महफिल के इखताम से पहले मैं ऐसे फरिजे की तरफ समीना बेगम को लाना चाहती हूँ जो वही कर सकती हैं आप जानते हैं कि मैं क्या कहना चाहती हूँ वो बेचेन हैं हदिये तशकुर पेश करेंगी समीना बेगम तश्रीफ लाए और स्टेच इनके हवाले करें असलाम अलेकुम मैं बेचेन नहीं हूँ मैं आप लोग की बेचेनी का ख़याल कर रही हूँ तो आप मुझे पता हैं आप सुनने के लिए बेचेने और ये भी सुनाने के लिए बेचेने पीचे से बार बार आवास दे रहें कि कब शुरू करेंगे तो मैं ज्यादा वक्त सबसे पहले मुझे ये कहना है अगर मुझे इजाज़त ना देते लोग को वहां पर यूटूब पे बुलाने की और वहां गवाने की तो शायद आज ये किताब वजूद में ना आती मेरा इरादा था लेकिन इतनी जल्दी आएंगी इरादा नही था ये स्रीफ और स्रीफ रेडियो चार्मिनर की वज़े से मुम्किन हो पाया और इतना रिस्पॉंस मिला इतने मेरे को मुझे वीडियो आडियो रिकार्डिंग वगरा इतने मिले हैं इतने खुश है लोग कि आपने हमारा बच्पन याद दिला दिया हम पुराना जमाना याद दिला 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 द कि अगर मैं बोलों कि जिल बता बच्ची मेरी फूसी कि ये क्या है ममी क्योंकि अज रिवा जी नहीं रहा उसका तो उसके लिए एक म्यूजियम लगाना पड़ेगा कि सारी पुरानी चीज रखने के लिए लेकिन जबी भी वह चीज याद करते हैं तो दिल भराता है कि काश वह फिर से आजाए तो मैं फिर से ज्यादा वक्त ना लेते हुए मैं डाइस में मौजूद सब का तमाम का शुक्रियादा करती हूं और जो दूर-दूर से मेरे कहने पे और सारे लोग यहां जो जमा है मैं माफी चाहती हूं नाम एके करके नहीं लोगी क्यूंकि सब बेच मैं आप तमाम की शुकर गुजार हूं